Hello friends, BK competition classes में आपका हार्दिक स्वागत है। आज से हम BSc final years का फिजिक्स का जो पेपर फर्स्ट है उसका Quantum mechanics स्टार्ट कर रहे हैं और धीरे धीरे करते करते यह पहला लेक्चर है और धीरे धीरे इसके संपूर्ण लेक्चर आपको नोट्स द्वारा कवर करवाए जाएंगे। तो आप एक काम करना, जैसे जैसे हम बोलते जाएं आप लोग इनको लिखते जाइए वीडियो को पॉज करते हुए, क्योंकि बहुत ही इम्पोर्टेंट नोट्स हैं जो आपके BSc final year के बहुत लिए बहुत ही ज़रूरी हैं। ठीक है, स्टार्ट करते हैं Quantum mechanics. तो सिलेबस पर आने से पहले पहले ये जान लें कि Quantum mechanics है क्या। तो Quantum mechanics जानने के लिए पहले मैकेनिक्स जान लें। तो मैकेनिक्स मीन्स होता है अबाउट मोशन या इंटरेक्शन। मोशन मीन्स गति, इंटरेक्शन दूसरों के प्रति गति जो हो रही है उसी को मैकेनिक्स कहते हैं। मैकेनिक्स सिर्फ क्वांटम नहीं है, इसके चार पार्ट हैं। एक क्लासिकल मैकेनिक्स, एक स्टैटिस्टिकल मैकेनिक्स और एक Quantum mechanics और एक फ्लूइड मैकेनिक्स। इन्हीं को hindi में कहते हैं चिरसम्मत यांत्रिकी, सांख्यिकी यांत्रिकी, क्वांटम यांत्रिकी और फ्लूइड यानी कि तरल यांत्रिकी। तो बेसिकली दो हैं, एक क्लासिकल मैकेनिक्स और एक Quantum mechanics. तो हमको Quantum mechanics पढ़ना है। तो अब सबसे पहले यह जानना जरूरी है कि Quantum mechanics क्यों लाया गया, जबकि क्लासिकल मैकेनिक्स पहले से था, तो Quantum mechanics की आवश्यकता क्यों पड़ी। तो देखते हैं, क्लासिकल मैकेनिक्स जान लेते हैं। यह अभी हम सिलेबस पर नहीं आए हैं, अभी पृष्ठभूमि तैयार कर रहे हैं। तो देखिए क्लासिकल मैकेनिक्स क्या है। तो जो मैक्रोस्कोपिक मतलब जो स्थूल कण हैं उनके लिए क्लासिकल मैकेनिक्स का प्रयोग किया जाता था। जो बड़े बड़े पिंड जैसे सूर्य, चंद्रमा, पृथ्वी, इनके लिए क्लासिकल मैकेनिक्स का यूज किया जाता था। जबकि जो Quantum mechanics है तो उसमें सब एटॉमिक, एटॉमिक पार्टिकल मीन्स सूक्ष्म कणों, सूक्ष्म कणों माइक्रोस्कोपिक ऑब्जेक्ट के लिए Quantum mechanics का यूज किया जाता था। तो अब देखते हैं what is Quantum mechanics, quantum यांत्रिकी क्या है। तो hindi इंग्लिश दोनों में है, आप दोनों जो भी स्टूडेंट हो इंग्लिश मीडियम hindi मीडियम, आप इसमें कंफर्टेबल होंगे। देखते हैं what is Quantum mechanics. तो the branch of physics which deals with the study motion and the interaction of subatomic particles और माइक्रोस्कोपिक ऑब्जेक्ट। इसी को hindi में कहते हैं भौतिकी की वह शाखा जिसमें अति सूक्ष्म कणों की गति तथा उनकी अंतःक्रिया का अध्ययन किया जाता है, उसी को क्वांटम यांत्रिकी कहते हैं। जिसमें हम माइक्रो, माइक्रो मीन्स अब जहां से माइक्रो शब्द आया मतलब आप समझ जाइए कि छोटे से छोटे की बात हो रही है। तो माइक्रोस्कोपिक ऑब्जेक्ट के बारे में गणना करनी है और उनकी इंटरेक्शन का अध्ययन करना है।
तो आप कह सकते हैं कि microscopic motion of object and interaction का स्टडी ही क्वांटम यांत्रिकी है। तो हमने इसकी पृष्ठभूमि जानी। अब हम थोड़ा और डिटेल में जाएँगे कि क्लासिकल मैकेनिक्स में ऐसी क्या कमियाँ रहीं जिसके कारण क्वांटम यांत्रिकी को आना पड़ा। देखिए तो अब हम आपको लिमिटेशंस ऑफ क्लासिकल मैकेनिक्स बता रहे हैं। ये सब आपको जानने के लिए ज़रूरी है। अब इसके आगे जो टॉपिक आएगा वो आपके सिलेबस से रिलेटेड होगा। ये इसके एक टाइप से कह सकते हैं आप इंट्रोडक्शन है। वीडियो शॉर्ट रहेगी, लेकिन आपको वीडियो को पॉज करके इसको लिखना पड़ेगा। ये नोट्स हैं, बहुत इंपॉर्टेंट नोट्स हैं आपके लिए। तो आप देखते हैं लिमिटेशंस ऑफ क्लासिकल मैकेनिक्स। तो फर्स्ट लिमिटेशन है it does not hold in the region of atomic dimensions. Hindi में कहते हैं परमाणु कणों के लिए इसके परिणाम सही नहीं आते हैं। किसके परिणाम? जो क्लासिकल मैकेनिक्स है वो स्थूल कण, जो बड़े-बड़े कण हैं उनके लिए तो सही आते हैं, लेकिन जो छोटे से छोटा कण है उनके लिए इसके परिणाम क्या नहीं आते हैं, सही नहीं आते हैं। तो एक तो ये लिमिटेशंस हो गई। दूसरी limitations, it could not explain the stability of atom. Stability नहीं बता पाता, परमाणु के स्थायित्व को नहीं समझा पाया। तीसरा, it could not explain the concept of black body radiation. ये जो ब्लैक बॉडी रेडिएशन है, hindi में कहते हैं कृष्ण पिंड विकिरण, इसके कॉन्सेप्ट को भी क्लासिकल मैकेनिक्स नहीं समझा पाया। और ब्लैक बॉडी रेडिएशन अब हम आगे पढ़ेंगे जो आपके सिलेबस में भी है। और फोर्थ लिमिटेशन क्या है, it could not explain the phenomenon like, phenomena नहीं समझा पाया। कौन कौन फिनोमिना, जैसे फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट है, कॉम्पटन इफेक्ट है, रमन इफेक्ट है, इन सबको हमको पढ़ना है। और फिफ्थ है, it could not explain the variation of specific heat of metals and gases. धातु तथा गैसों की ऊष्माधारिता का तापमान के साथ परिवर्तन भी इससे नहीं समझा जा सका। तो ये इसकी लिमिटेशन है। एक तो ये किसको नहीं समझा पाया, एक तो ये इस परमाणु परिमाण ये जो रिजल्ट आता था माइक्रोस्कोपिक ऑब्जेक्ट का वो सही नहीं आता था। दूसरा ये एटम की स्टेबिलिटी नहीं समझा पाया। तीसरा ये ब्लैक बॉडी रेडिएशन के कॉन्सेप्ट को नहीं समझा पाया। इसके अलावा कुछ फिनोमिना थे जैसे photo electric effect, Compton effect, Raman effect, इनको भी नहीं समझा पाया। और साथ में ये specific heat, variation of specific heat of metals and gas, means धातु तथा गैसों की ऊष्माधारिता का तापमान भी परिवर्तन होता है, उसको भी नहीं समझा पाया।
तो ये है लिमिटेशन ऑफ क्लासिकल मैकेनिक्स। अब हम आते हैं अपने सिलेबस पर। यहाँ से आप इम्पोर्टेंट टॉपिक में प्रवेश कर रहे हैं, तो ध्यान दीजिए और नोट डाउन करते जाइए। This is very useful for you. अब हम पढ़ेंगे ब्लैक बॉडी रेडिएशन। क्या है ब्लैक बॉडी रेडिएशन? आपके लिए इम्पोर्टेंट है, इसको आप नोट डाउन करिए और थोड़ा समझते भी जाइए। सबसे पहले एक लॉ है, रेली जीन्स का नियम। यहाँ पर ये आप ग्राफ देख रहे हैं जो ये, ये न्यू, न्यू और ये वी के ये ग्राफ बना है। यहाँ E nu D nu E V D nu equal to eight pi K T into V square upon C Q into D nu है, डी वी है, sorry D V, sorry D V. इसके बाद प्लैंक्स रेडिएशन लॉ में क्या बताया गया था कि जो E nu D nu equal to eight pi H upon C Q into V Q D V upon E raise to H V upon K T minus one. तो ये प्लैंक्स रेडिएशन लॉ, इसको समीकरण एक दे दिया। अब हम देखते हैं कि एट हाई फ्रिक्वेंसी होकर तो क्या होगा। तो हाई फ्रिक्वेंसी में H nu is greater, more greater than K T, it's means H nu upon K T tends to infinitive. जब E raise to infinitive tends to infinitive तो E nu tends to zero. Okay, अब ये तो हाई फ्रिक्वेंसी पर निकाल लिया E nu equal to zero. अब हम लो फ्रिक्वेंसी पर निकालते हैं। लो फ्रिक्वेंसी कब होगी? इसी का opposite, H nu is more less than K T, it's means H nu upon K T is very small. इसका मतलब देखो, हम ये जानते हैं E raise to X equal to one plus X plus X square upon factorial two plus X cube upon factorial T dash dash dash. अब चूंकि एक्स स्मॉल हो गया है तो अब देखो एक्स स्मॉल है तो अब एक्स का वर्ग करेंगे, उसमें दो का भाग देंगे छोटा, फिर तीन फैक्टोरियल तीन का भाग देंगे और छोटा, तो छोटा छोटा हो जाए, मतलब इनका कोई वैल्यू जो होगा बहुत कम होगा। इसलिए हम E raise to X equal to क्या लिख देंगे, वन प्लस एक्स। अब using of equation number one, equation number one ये है, इसको यूज करेंगे, इसको यूज करेंगे और यहाँ पर रखेंगे तो ई रेज टू एक्स यानी कि E nu D nu equal to eight pi H upon C Q into V Q D V upon one plus H V upon K T minus one. इसको सॉल्व करेंगे, एच से एच कैंसल, वी से we cancel, तो इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा E nu D nu equal to eight pi K T into nu square D V upon C Q. ये याद रखिए, यही है ब्लैक बॉडी रेडिएशन के लिए। तो इसको याद रखिएगा आप, आगे काम में आएगा। तो अब देखते हैं प्लैंक की परिकल्पना क्या है, प्लैंक हाइपोथेसिस। देखिए अभी प्लैंक हाइपोथेसिस देख रहे हैं, फिर इसके बाद डी ब्रोगली हाइपोथेसिस देखेंगे, उसके बाद बोर हाइपोथेसिस देखेंगे। ये आपके लिए इम्पोर्टेंट है। तो प्लैंक हाइपोथेसिस देखते हैं। तो इसमें पहला है कि प्लैंक के अनुसार विकिरण का उत्सर्जन तथा अवशोषण सतत न होकर निश्चित ऊर्जा के बंडलों या पैकेटों के रूप में होता है, जिसे फोटोन कहते हैं। प्लैंक ने कहा था कि जो विकिरण का उत्सर्जन या अवशोषण होता है वो कॉन्टिन्यूसली नहीं होता है, जबकि कैसा होता है, पैकेट्स के रूप में होता है। अभी तक क्या मालूम था कि जो, जो वेव है वो वेव रूप में चलती हैं, जो तरंगें, लेकिन वो कह रहे हैं कि ये पैकेट रूप में चलती हैं, कॉन्टिन्यूसली ना होकर। दूसरा क्या था कि प्रत्येक फोटोन में निश्चित संवेग निहित होता है जिसका मान विकिरण की आवृत्ति के समानुपाती होता है। प्रत्येक फोटोन में निश्चित संवेग निहित होता है जिसका मान विकिरण की आवृत्ति के समानुपाती होता है। यदि विकिरण की आवृत्ति न्यू है तो प्रत्येक फोटोन से संबंधित ऊर्जा E equal to H nu तथा संवेग एच न्यू अपॉन सी होगा। यहाँ पर जो एच है, ये जो एच है यही है प्लैंक नियतांक, और इसकी वैल्यू क्या है, six point six into ten raise to minus thirty four joule second. और सी जो है वो फोटोन का क्या है, वेलोसिटी या वेग। तो ये है ब्लैक बॉडी रेडिएशन। ये इस फॉर्मूले को आप याद रखिए। आज की क्लास में इतना ही। अगली क्लास में हम डी ब्रोगली हाइपोथेसिस को देखेंगे, बोर हाइपोथेसिस को देखेंगे और धीरे-धीरे पूरा बीएससी का सिलेबस है नोट्स के माध्यम से कंप्लीट कर लेंगे। तो आप इस चैनल पर बने रहें। अगर आपको अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने फ्रेंड्स को शेयर करें, उन्हें भी बताएं जिससे वो उनका भी बीएससी का सिलेबस कंप्लीट हो। बीएससी बी के कंपटीशन क्लासेस में विजिट करने के लिए आपका तहे दिल से शुक्रिया। Thank you so much.